औरत को कितने बार सेक्स की जरूरत होती है, ऐसे सवाल लोगों के मेरे पास में आते रहते हैं, ऑनलाइन ऑफलाइन। कुछ लोग सवाल करते हैं कि भाई मेरे औरत को मैं खुश नहीं कर सकता हूँ, वो बोलते कि और करो और मैं टिक नहीं पाता। फिर कुछ औरत ऐसे बोलती है कि नहीं तुम्हारा छोटा है, मतलब इस तरह के सवाल लोगों के आते रहते हैं। छोटा है करके उसको समाधान नहीं होता है, ऐसे भी सवाल आते रहते हैं। तो फिर एक औरत को चाहिए कितना? देखिए, एक औरत को एक बार भी सेक्स किया ना और वो सही तरीके से किया तो एक बार में भी वो खुश हो सकती है। कितने बार गई है कई ऐसा कोई करेक्ट नंबर नहीं है। और आदमी का क्या होता है कि एक बार करने के बाद में एक बार पतन हो गया, उसके बाद में वो सेकंड टाइम करने के लिए उसको टाइम लगता है। और वो फर्स्ट टाइम और सेकंड टाइम के बीच में जो टाइम है उसको बोलते हैं रिफ्रैक्टरी पीरियड। तो आदमी को तो टाइम लगेगा ना फिर से इरेक्शन आने के लिए। औरत को चाहिए मगर आदमी कर नहीं सकता है। ऐसा पाया गया अलग अलग स्टडी में कि एक औरत पूरे दिन भर में यदि दो तीन बार भी सेक्स होता है उसका, तीन बार चार बार, तभी भी 20 से 30 बार उसको ऑर्गेज्म हो सकता है। इसके मतलब ये हो गया कि एक सेक्स की एक्टिविटी जो है, एक सेक्स की एक्टिविटी उसमें वो एक्टिविटी में उसका दो तीन बार चार बार पांच बार भी ऑर्गेज्म मतलब क्लाइमेक्स उसको आ सकता है, उसको समाधान मिल सकता है। तो उसके लिए क्या करना होगा कि भाई एक ही बार सेक्स करते हो उस, और एक ही बार सेक्स में उसको तीन चार बार हो जाता है। उसके लिए क्या करना होगा, उसके लिए पूरा सेक्स करना होगा। और पूरा सेक्स का मतलब ऐसा है कि फोर प्ले है, फिर इंटरकोर्स है और फिर आफ्टर प्ले है। ये तीनों भी करते हैं। फोर प्ले में आप समय देते हो दस से पंद्रह मिनट, बाद में फिर इंटरकोर्स करते हैं और बाद में फिर आफ्टर प्ले करते हैं, आउट प्ले करते हैं। ये पूरा का पूरा फॉलो करते हैं। तो डेफिनेटली एक औरत एक ही इसमें उसको दो तीन बार हो जाएगा और वो बहुत खुश होगी। अच्छा, छोटा है ऐसा कोई बोलने का कारण नहीं है, ये तो आप बार बार पूछते रहते हैं, बराबर है क्या, अंदर तक गया कि नहीं गया, तेरे को समाधान हो रहा कि नहीं हो रहा। फिर वो त्रस्त होकर बोलती है हाँ मुझे कोई समझ में नहीं आ रहा है और वो आपका छोटा है, ऐसा कुछ तो भी बोल देती है वो। क्योंकि औरत को वजाइना में डेढ़ इंच ही सेंसेशन है, सिर्फ डेढ़ इंच अंदर। तो कितना भी लंबा रहा, कितनी भी लंबी साइज रही, तभी उसको तो डेढ़ इंच ही लगता, बाकी तो ज़्यादा मालूम ही नहीं पड़ता है कि कितना है कितना नहीं। तो फिर वो जो बोलती है कि तुम्हारा छोटा है, ये बोलने का कोई कारण उसको है नहीं। यदि आदमी बार बार पूछता है तो हाँ तुम्हारा छोटा है ऐसा बोल दे, तो उसकी चिंता नहीं करना है आदमी लोगों ने, मतलब लड़कों ने, कि भाई लंबा है कि छोटा है। तीन इंच इरेक्शन होने के बाद में तीन इंच होना जरूरी है, तीन इंच। और इरेक्शन नहीं है, लूज है, तब समझो सवा इंच डेढ़ इंच इतना रहा तो भी चल जाता है, गोलाई में भी उतना ही होना चाहिए, अदरवाइज लंबाई का कुछ प्रॉब्लम नहीं है। एक औरत को कितने बार होना चाहिए उसका कोई करेक्ट आंकड़ा नहीं है, वो कितने भी बार कर सकते हैं कि औरत को इरेक्शन नहीं करना पड़ता है, औरत को तो सिर्फ अकोमोडेट करना है पेनिस को, तो वो दो बार, चार बार, पांच बार भी कर सकती है। मगर शादी के बाद में एक बार बच्चा हो गया, दूसरा बच्चा हो गया, बाद में यूजुअली क्या होता है कि औरतें बच्चों में बहुत एंगेज हो जाती है और बाद में उनका सेक्स का इंटरेस्ट कम हो जाता है। उसके पहले, बच्चा होने के पहले यस उसको चाहिए, चाहे शादी के तुरंत बाद एक साल तक हो सकता है कि दो बार से चार बार रोज कपल्स संभोग करते रहते हैं। तो ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लोगों को शेयर करो। Thank you very much.